हलो फ्रेंड्स चलिए आज बनाते हैं कुछ अलग सा पॉडर जो काफी अच्छा है स्वास्त के स्वास्त बर्धक है आपके जोइंट्स में दर्ध है या कहीं भी और डाइबिटीज हैं तो उसके लिए फाइदे मन्द है सेबन इंग्रीडियन्स मिलाके हेल्दी पॉडर बना सकते हैं अगर पे ही और हेल्दी पॉडर है ये पूरे बॉड़ी के लिए बहुत ही अच्छा होता है रात में सोने के समय इसका एक चम्मच इसका पॉडर बना के पीना है तो सारा पॉडर एक बार बना लीजे और इसे ड्राइ रोष्ट करना है मैंने इंग्रेडियन्स लिया है जीरा, मेती, अजवाइन, काला तिल, उजला तिल, फ्लैक सीट्स और चिया सीट्स इन सारे इंग्रेडियन्स को रोष्ट कर लेना है ड्राइ रोष्ट और उसके बाद इसका पॉडर बना लेना है चिया सीट्स को ड्राइ रोष्ट नहीं करना है उसे अलग से मिक्स करना है पॉडर बना के तो है ये काफी हल्दी मैंने सारा ड्राय रोष्ट कर लिया है और लगबग ये एक से डेड़ किलो के क्वांटिटी में है और ये छे मेहना, साथ मेहना आराम से चलता है ये कभी भी खराब नहीं होता इतने दिनों तक आप आराम से इसको पिसके रख सकते हैं इसे फ्रीज में रखने की जुरुत नहीं है बहुत ही हल्दी पॉडर है और ये फ्रीज के बाहर भी अच्छा रहता है इसी में मैंने सारा इंग्रेडियेंट्स डाल दिया है और इसे घ्राइंड कर लेना अच्छी तरह से पॉडर बनाना है देखे पॉडर बनकर तयार है इसे आप डबे में स्टोर करके आराम से दख सकते हैं ये छे से साथ मेना आठ मेना आराम से रहता है ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता है और हेल्द के लिए भी काफी अच्छा है अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो जरूर सब्सक्राइब करें इस पॉडर में कोई भी टेस्ट नहीं है लेकिन फाइदे मन दे काफी हिल्दी है और स्वास्त के लिए काफी अच्छा है